ये रहा हमारे सामने सामने आज का प्रश्न। प्रश्न यह है कि a student obtains a blurred image of a distant object on a screen using a convex lens. To obtain a distinct image on the screen, he should move the lens. और बाकी प्रश्न आप खुद पढ़ लीजिए, और यानी कि ऑप्शंस आप खुद पढ़ लीजिए। और हम चलते हैं, शुरू करते हैं इसका एक्सप्लेनेशन। ये देखिए, ड्रॉ करके रखा है मैंने। देखिए यहाँ पे दो कंडीशंस आ सकता है इस प्रश्न के मुताबिक। डिस्टिंक्ट इमेज, डिस्टिंक्ट ऑब्जेक्ट के जैसे कि हम बात कर रहे हैं, डिस्टिंक्ट ऑब्जेक्ट यानी कि ऑब्वियस सा बात है कॉन्वेक्स लेंस है तो दो कॉन्वेक्स लेंस ये और ये, और ब्लर्ड इमेज हम लोग को दो कंडीशंस में दिख सकते हैं। या तो ब्लर्ड इमेज देखिए दो कंडीशन है, या तो एक convex lens distance distant object है तो रेज आएगा, मीट करेगा फोकस पे, और यहाँ पे जब आएगा ये रेज तो ये इवेंचुअली फॉर्म करेगा ब्लर्ड इमेज। या फिर यहाँ पे कि बहुत ज़्यादा ही बड़ा फोकस हो जा रहा है तब हो सकता है ऐसा कि ब्लर्ड इमेज हमको दिखाई पड़े। तो यही दो कंडीशंस है ब्लर्ड इमेज के लिए एक कॉन्वेक्स लेंस के साथ। तो पहले कंडीशन पे हम लोग जंप करते हैं। पहला कंडीशन पे देखिए, अगर हम अवे फ्रॉम द लेंस ले जाएंगे इसको, तो अवे फ्रॉम द लेंस अगर ले जाएंगे हम इस लेंस को हम अवे फ्रॉम द स्क्रीन ले जाएंगे तो ऑब्वियसली जो फोकल लेंथ है वो भी तो मूव करेगा लेंस के साथ। तो इसलिए अवे फ्रॉम द लेंस सही उत्तर नहीं होगा। बट टुवर्ड्स द हम जब लेंस ले जाएंगे इस कंडीशन में, हाँ ये देखिए दो कंडीशन फॉर्म हो रहा है, तो ये पहला कंडीशन के लिए हम लोग बात कर रहे हैं। तो जब हम लोग टुवर्ड्स द स्क्रीन ले जाएंगे तो ये इवेंचुअली इजीली फॉर्म हो जाएगा इमेज स्क्रीन के ऊपर, ये पहले कंडीशन के लिए। तो अब हमको लगेगा कि अच्छा मतलब उत्तर ऑप्शन बी होगा, परंतु जब हम अगले कंडीशन में जब हम लोग जाते हैं यानी कि कंडीशन बी में, तो हम लोग को पता चलता है कि केस ये नहीं है, केस अलग है। देखिए कैसे, ये देखिए दूसरा केस है जहाँ पे इमेज हम लोग का फॉर्म हो रहा है बियॉन्ड द स्क्रीन, स्क्रीन के भी बियॉन्ड फॉर्म हो रहा है, यानी कि फोकल लेंथ ज़्यादा ही है इसका, तो एक ब्लर्ड इमेज फॉर्म हुआ। अब इसके लिए हम लोग टुवर्ड्स द स्क्रीन नहीं ले जा सकते, इसके लिए हमको इसके लिए अवे फ्रॉम द स्क्रीन ले जाना होगा लेंस को, तभी ये फोकल लेंथ यहाँ पे एडजस्ट होगा। जब ये अवे जाएगा, जब ये अवे जाएगा तो ये एडजस्ट होगा इवेंचुअली। तो यही होगा इसका उत्तर। आ, हाँ तो यही होगा इसका उत्तर। और बस धन्यवाद।